हेलो D.El.Ed स्टूडेंट्स, मैं पहला भाग में भाषा के प्रयोग में पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ। नेक्स्ट पॉइंट है आपका विद्यालय के बाहर भाषा का प्रयोग। तो विद्यालय के बाहर भाषा का प्रयोग जब हम करते हैं तो व्यापक रूप में करते हैं। यह प्रयोग अनौपचारिक रूप में होता है। घर परिवार में प्रयोग की जाने वाली भाषा का जो प्रयोग करते हैं वो भाषा का स्वरूप कक्षागत भाषा से भिन्न होता है। बाहरी व्यवहार एवं विकास प्रक्रिया में भाषा का महत्वपूर्ण स्थान होता है। सीखने की प्रक्रिया कक्षा के बाहर तथा विद्यालय दोनों में ही होती है, इसीलिए विद्यालय के बाहर की भाषा को भी अधिगम के अंतर्गत संज्ञानात्मक ज्ञान के महत्वपूर्ण भाग में रखा जाता है। <clears throat> विद्यालय के बाहर की भाषा के प्रयोग के स्वरूप को निम्नलिखित रूप में स्पष्ट किया जाता है। सबसे पहला होता है दायित्वों का निर्वहन। निर्वहन कैसे किया जाता है? विद्यालय के बाहर बालक समुदाय में अनेक प्रकार की क्रियाओं में भाग लेता है। इन क्रियाओं को संपन्न करने में भाषा का ही प्रयोग होता है और बालक सामाजिक तथा सांस्कृतिक कार्यों में अपनी भूमिका के लिए निर्देशन एवं परामर्श की प्राप्ति भाषा में ही करता है <clears throat> तथा वह अपने कार्यों का पालन भी सर्वोत्तम रूप में करता है। गीत एवं अभिनय में बोले जाने वाले संवादों का प्रस्तुतिकरण भी भाषा में ही होता है। इसके बाद नेक्स्ट आता है सांस्कृतिक विकास में उपयोग। अब सांस्कृतिक विका, विकास में किस प्रकार से हम भाषा का करते हैं? भारत में अनेक प्रकार की सभ्यताएँ संस्कृति पाई जाती हैं। इनका आदान प्रदान भाषा द्वारा ही संभव होता है। इसके लिए एक मध्यस्थ भाषा का प्रयोग किया जाता है या एक दूसरी भाषा में अनुवाद किया जाता है। इस प्रकार राज्य संस्कृति के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन करते हैं। इसी प्रकार की प्रक्रिया सांस्कृतिक विकास हेतु विश्व मतलब वैश्विक स्तर पर की जाती है। इसमें भाषा की महत्वपूर्ण भूमिका मानी जाती है। नेक्स्ट है विचार विनिमय में उपयोग। अब विचार विनिमय में किस प्रकार से उपयोग करेंगे? विचार विनिमय की प्रक्रिया विद्यालय की अपेक्षा विद्यालय के बाहर व्यापक रूप से संपन्न होती है, क्योंकि विद्यालय से बाहर बालक अधिक रहता है, इसीलिए वह अनेक बिंदुओं पर अपने साथियों से विचार विमर्श करता है तथा अपनी समस्याओं को अपने अभिभावकों से कहता है एवं उनका समाधान प्राप्त होता है। <clears throat> इस प्रकार विद्यालय की अपेक्षा बाहरी क्षेत्र में विचार विनिमय की प्रक्रिया तीव्र होती है। इस संपूर्ण क्रियाकलाप में भाषा का ही उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है इसका आपका सामाजिक परंपराओं के ज्ञान में भाषा का प्रयोग। अब सामाजिक परंपराओं के ज्ञान में भाषा का प्रयोग जब हम करते हैं तो यह बालक करता है तो समाज में अनेक प्रक्रियाओं को संपन्न करते हैं, है ना? जैसे वैवाहिक कार्यक्रम है, कृष्ण लीला है, राम लीला है इत्यादि। इनमें से भारतीय समाज के स्वरूप का वर्णन भाषा के द्वारा विभिन्न अभिनय करने वालों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। इस प्रकार की भाषा छात्रों की रुचि एवं योग्यता के अनुसार होती है। इसमें स्थानीय शब्दों का प्रयोग भी किया जाता है। इस प्रकार बालक द्वारा भाषाई ज्ञान को सरल रूप में प्राप्त किया जा सकता है तथा वह सामाजिक परंपराओं का ज्ञान प्राप्त करते हुए उनमें अपनी भूमिका निश्चित करता है। इस अपनी भूमिका निश्चित करता है। इसके बाद आता है विचारों का एक इसमें आता है विचारों का एकत्रीकरण। अब विचारों का एकत्रीकरण कैसे होता है? विचार जब होते हैं तो विचारों का एकत्रीकरण सामान्य रूप से विचारों को मौखिक और लिखित रूप में प्रस्तुत करते हैं। विचारों का एकत्रीकरण प्रमुख रूप से पुस्तकों में होता है। समाज में अनेक प्रकार की धार्मिक एवं विचारकों की पुस्तकें उपलब्ध होती हैं, जो कि किसी न किसी भाषा में ही होती हैं। इस प्रकार विचारों के एकत्रीकरण का स्वरूप सर्वोत्तम एवं क्रमबद्ध रूप से विकसित करने में भाषा का ही योगदान होता है। इसके बाद नेक्स्ट आता है राष्ट्रीय एकता की भावना का विकास। जब राष्ट्र विखंडन या समस्याओं की स्थिति में होता है तो भाषा के माध्यम से ही नागरिकों में राष्ट्रीय एकता की भावना का विकास किया जाता है, जिस प्रकार मोदी जी करते हैं अपना बीच बीच में उन्होंने देखिए लॉकडाउन के समय में कभी दिए जलवाए हैं, कभी आपको थाली बजाकर घंटी बजाकर इस तरीके से जागरूक किया है। कि कहीं देश ऐसा तो नहीं बोर हो रहा हो कि सही समर्थन में कमी आ रही हो, ऐसा नहीं है। बार बार भाषा के माध्यम से, अपने अभिभाषण के माध्यम से जोड़े रखा है। तो यही हमारी मुख्य भावना जो भाषा है, उसके मूल भाव होता है। स्वतंत्रता से पूर्व अंग्रेज़ों की दासता से मुक्त होने के लिए भी देखो, गीतों के माध्यम से, कविताओं के माध्यम से सभी लेखकों ने पूरे राष्ट्र को, पूरे राष्ट्र के नागरिकों को एकता की भावना से जोड़े रखा। और परिणाम भी अच्छा हुआ कि देखिए सभी जाति, धर्म, संप्रदाय सबको भूल कर अंग्रेज़ों के विरुद्ध लड़ने में एकजुट हो गए।
जैसे वर्तमान समय में कोरोना वायरस से लड़ने के लिए एक साथ हो गए हैं। इसमें कोई भी धर्म हो, कोई भी जाति हो, सभी अपनी अपनी सुरक्षा करना चाहते हैं। आज राष्ट्र को बचाने के लिए एकजुट हो गए हैं। एक प्रधानमंत्री के राष्ट्रपति के सामने आ, उसके वो मनोबल दे रहे हैं, उसका मनोबल बढ़ा रहे हैं, उसका घर में रहकर पालन कर रहे हैं। इसका मतलब ये क्या है, हम सार्थकता दे रहे हैं कि हम भी इस देश के सदस्य हैं और हमारी भी सहभागिता है, है ना। इसमें भाषा का ही योगदान होता है कि विचारों के प्रस्तुतिकरण का आधार भाषा ही होती है। इसलिए इसमें नेक्स्ट होता है मनोरंजन का आधार। मनोरंजन का आधार जब होता है तो इसमें भी भाई भाषा तो हर जगह है, बिना बोले तो व्यक्ति अपनी अभिव्यक्ति कर नहीं सकता। तो विद्यालय के बाहर मनोरंजन के साधनों में भाषा का प्रयोग अनिवार्य रूप से किया जाता है। छात्रों द्वारा विभिन्न प्रकार के नाटक, नृत्य एवं अभिनय संबंधी कार्यों का श्रवण एवं दर्शन गाँव की चौपाल पर या पंचायत पर घर पर किया जाता है। इसमें समाज के प्रतिष्ठित व्यक्ति भी सम्मिलित होते हैं। इसमें इससे छात्रों का एक ओर स्वस्थ मनोरंजन होता है, वहीं दूसरी ओर उनको विभिन्न सामाजिक परंपराओं का ज्ञान भी होता है। नेक्स्ट होता है सृजनात्मक क्षमता का विकास। विद्यालय के बाहर अनेक सांस्कृतिक एवं सामाजिक कार्यों में लोकगीत एवं कविताओं का प्रचलन देखा जाता है। इनका श्रवण करके ठीक इसी प्रकार की तुकबंदी संबंधी कविताओं का सृजन बालक करने लगता है ना। इससे बालक में सृजनात्मक क्षमता का विकास होता है और सृजनशीलता का विकास होता है। इसका आधार भी प्रमुख रूप से भाषा ही होती है। इस प्रकार की सृजनशीलता छात्र में कविता गीतों के माध्यम से स्थानीय भाषा का उपयोग करता है, है ना। नेक्स्ट होता है मूल्यों के आ, का विकास। और जब बच्चा समाज में रहता है, अच्छी अच्छी बातें सीखता है, अच्छी अच्छी बातें सुनता है, है ना, मानव सेवा जैसी संस्थाओं से जुड़ता है, तो उसके अंतर्गत नैतिकता के जो गुण हैं स्वतः ही आ जाते हैं। वह समाज के व्यक्तियों के लिए नैतिकता से युक्त संदेशों का प्रसारण करता है, इसी भाषा में होता है, इसलिए वो अच्छे से समझ जाता है मातृभाषा को, हिंदी भाषा को। इन सभी संदेशों से छात्रों में नैतिकता की भावना का विकास होता है। छात्र उन संदेशों को सुनकर और पढ़कर समाज सेवा के कार्य के लिए प्रेरित होता है और उन कार्यों को करने के लिए बढ़ता है, जिससे कि उसके नैतिक मूल्यों का विकास होता है। इस प्रक्रिया के मूल में भाषा का ही मुख्य रूप से योगदान होता है। लास्ट होता है इसमें सर्वांगीण विकास का आधार। और सर्वांगीण विकास का आधार किस प्रकार से होता है, है ना, कि भाषा को छात्रों के सर्वांगीण विकास का आधार माना जाता है, क्योंकि विचारों की को एक दूसरे तक पहुंचाने का माध्यम भाषा है। और वर्तमान समय में छात्रों को शारीरिक विकास, मानसिक विकास, सामाजिक विकास से संबंधित सैद्धांतिक एवं व्यवहारिक ज्ञान प्राप्त करना है तो उसे प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से भाषा का ही सहयोग लेना होता है। इसी प्रकार भाषा का प्रयोग मानव जीवन के प्रत्येक पक्ष में रखा जाता है रखा जाता है। अगर।
Que You my heart.